हेलो दोस्तों, वीडियो में मैं 10 कंपनीज के बारे में बात करूंगा जिनका जनवरी के महीने में रिजल्ट्स भी आने वाले हैं और डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट होने वाला है। तो कुछ डेटा डिटेल्स सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो देखिए, जो पहली कंपनी है कोलकाता से कंपनी है, cesc करके नाम है, और उनका रिजल्ट कब आ रहा है? जनवरी 19, बहुत ही रिसेंट में आ रहा है। अब जब ये मैं वीडियो बना रहा हूं 138 के प्राइस इनका चल रहा है। अब देखिए, उनका लास्ट दो साल में देखिए एक बार डिविडेंड आता है, साल में एक बार डिविडेंड आता है, इसीलिए जनवरी 19 इसलिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जैसे लास्ट ईयर देखिए कितना डिविडेंड था, फोर रुपीज फिफ्टी पैसा, और फिर फोर रुपीज फिफ्टी पैसा उसके भी एक साल पहले। तो अगर हम देखते हैं यील्ड उस हिसाब से अभी के करंट प्राइस के हिसाब से कितना बैठ रही है, 3.2% बैठ रही है। लेकिन अगेन अभी शेयर प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है, लेकिन इसके शेयर प्राइस को मैंने 70 80 के आसपास भी मैंने देखा हुआ है। तो सोच लीजिए 80 के पास कोई इन्वेस्टर है तो उनको 5.6% तक की भी यील्ड यहां पर मिल सकती है दोस्तों। अब दूसरा नाम है परसिस्टेंट आईटी कंपनी, और एक्चुअली में डिविडेंड तो इंटरेस्टिंग है ही, लेकिन उनके जो मल्टीपल बहुत ही अच्छा जो रिटर्न अपने जो भी पुराने इन्वेस्टर्स को दिया है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अब उनका 20 जनवरी को रिजल्ट है परसिस्टेंट का, और 30 जनवरी को परसिस्टेंट का जो एक्स डेट है डिविडेंड का वो भी है। कैसा डिविडेंड आ रहा है, जैसे जनवरी के महीने में लास्ट ईयर 28 रुपीस का डिविडेंड आया था, और फिर जुलाई के महीने में एक स्पेशल डिविडेंड भी था, उसको भी अगर हम ऐड कर देते हैं तो टोटल डिविडेंड 50 रुपीस का हो जा रहा है। और उससे पहले जो साल था उस समय में टोटल 31 रुपीस का डिविडेंड था। तो साल में कब आ रहा है, दो बार डिविडेंड आ रहा है, ठीक है। पहला डिविडेंड कब आ रहा है, यही जनवरी के समय में क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के समय, और फिर फाइनल रिजल्ट के समय में जुलाई के समय में एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आ रही है। तीसरा नाम दोस्तों कोफोर्ज, एक और नाम जो कि IT sector से है, और यहां पर क्या कॉमन है एचसीएल टेक या फिर टीसीएस के साथ कि कोफोर्ज में भी हर क्वार्टर रिजल्ट आते हैं, साल में चार बार रिजल्ट आते हैं, और कोफोर्ज के द्वारा भी कंसिस्टेंटली रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो कैसा उनका, अगर हम लास्ट ईयर का देखें तो कितना रिजल्ट था, टोटल 64 रुपीस का उनका डिविडेंड था। और अगर मैं सिर्फ ये जनवरी फरवरी का रिजल्ट की बात करूं तो देखिए लास्ट ईयर आप देखेंगे टोटल 19 रुपीस का डिविडेंड था। अब देखते हैं 19 है या कितना रहता है। अभी क्वार्टर वन क्वार्टर टू दो रिजल्ट्स आ चुके हैं, 19 19 करके टोटल 38 रुपीस का तो डिविडेंड आ चुका है। अब देखते हैं क्वार्टर थ्री में क्या डिविडेंड यहां पर रहता है दोस्तों। डिविडेंड एक पैसिव इनकम होती है और साथ साथ में हमारे चैनल का फोकस लर्निंग पर होता है, इन्वेस्टिंग लर्निंग कॉन्सेप्ट्स, फिर म्यूचुअल फंड के लेटेस्ट पोर्टफोलियो एनालिसिस उस पर भी रहता है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं, मैंने Telegram की लिंक को पोस्ट किया हुआ है। 3800 से ज्यादा की कम्युनिटी है दोस्तों, और उनको वैल्यू मिल रही है डेली बेसिस पर बहुत सारे लर्निंग कंटेंट के साथ। आप भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो दोस्तों, तो बिल्कुल फ्री ग्रुप है, आपको ये वैल्यू मिलेगी, ऐसा मेरा पूरा भरोसा है दोस्तों।
चौथा नाम जेनसार, बहुत सारे आईटी नाम आ रहे हैं, एक और जेनसार करके नाम आ रहा है। उनका अगर आप डिविडेंड देखेंगे तो क्वार्टर थ्री में वन रुपीज फिफ्टी पैसा लास्ट ईयर आया था और फिर फाइनल रिजल्ट के समय में डिविडेंड आया था थ्री रुपीज फिफ्टी, तो कितना फाइव रुपीज का डिविडेंड। अभी शेयर प्राइस कितना चल रहा है फाइव सेवेंटी सिक्स, मतलब जीरो पॉइंट नाइन परसेंट की डिविडेंड यील्ड जेनसार टेक की तरफ से हो रही है। अगला नाम, चलिए थोड़ा सा अलग एक नाम आ रहा है ऑयल एंड गैस सेक्टर से, और अगर आप मुंबई या आसपास के एरिया से बिलोंग करते हैं तो बिल्कुल आपके एरिया की कंपनी है महानगर गैस। तेईस जनवरी को उनका रिजल्ट आने वाला है और अभी करंट प्राइस है ट्वेल्व सिक्सटी। अगेन डिविडेंड दो बार आ रहा है क्वार्टर थ्री के समय में, जैसे लास्ट ईयर टेन रुपीज का आया था, और फिर क्वार्टर फोर का रिजल्ट, रिजल्ट तो देखिए मई में आ जाता है, लेकिन एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आते आते अगस्त का महीना हो जाता है। तो टोटल लास्ट ईयर कितना डिविडेंड था, ट्वेंटी सिक्स रुपीज का एमजीएल का डिविडेंड था। उससे एक साल पहले यही फरवरी के समय में नाइन रुपीज फिफ्टी और फिफ्टीन रुपीज फिफ्टी का उनका डिविडेंड था। तो टोटल कितना था, ट्वेंटी फाइव रुपीज का डिविडेंड उनका आया था। अब देखते हैं ये कैसा डिविडेंड यहां पर इंक्रीज होता है या नहीं होता है महानगर गैस में। नाम सिक्स्थ कंपनी दोस्तों रूट मोबाइल, जनवरी 23 को उनके रिजल्ट्स है, प्राइस कुछ 1624 के आसपास में है और लास्ट ईयर का अगर आप डिविडेंड देखेंगे इलेवन रुपीज का डिविडेंड था। और अभी भी आप देखेंगे ऑलरेडी तो दो क्वार्टर के रिजल्ट आए हैं तो डिविडेंड भी उनके द्वारा आया है, तो टोटल सिक्स रुपीज का ऑलरेडी डिविडेंड आ चुका है। तो एक कंपनी हमको उभरती हुई नजर में आ रही है कि एटलीस्ट हर क्वार्टर नहीं तो एटलीस्ट साल में तीन बार तो डिविडेंड उनका आ रहा है रूट मोबाइल। तो आने वाले टाइम में बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा कि वो किस तरीके से डिविडेंड डिक्लेयर कर रहे हैं। सातवां नाम है Sona BLW auto, auto ancillary sector से आई है, जनवरी 23 रिजल्ट है, डिविडेंड दो बार आ रहा है, यही क्वार्टर थ्री के समय में वन रुपीज ट्वेंटी एट पैसा लास्ट ईयर था और फिर वन रुपीज फिफ्टी थ्री पैसा फाइनल डिविडेंड था। साल में दो बार डिविडेंड आ रहा है, तो डिविडेंड यील्ड बहुत ज्यादा नहीं है, 0.5% की डिविडेंड यील्ड है। अभी का जो प्राइस चल रहा है 578 के हिसाब से। अगला नाम भारत इलेक्ट्रॉनिक्स। इनफैक्ट अगर आप इसके इन्वेस्टर रहे हैं पिछले दो साल में तो डिविडेंड यील्ड तो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग नहीं रहेगी, लेकिन आपके जो रिटर्न्स हैं वो एक्चुअली में मल्टी बैगर हुए होंगे अगर आप पिछले दो तीन साल से इन्वेस्टेड हैं। डिफेंस थीम, बहुत सारे उनको ऑर्डर्स मिले हैं और जिस तरीके से रिटर्न्स मिले हैं आप जानते ही हैं दोस्तों। तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी को उनका रिजल्ट है और ये देखिए जैसे लास्ट ईयर में भी इसी समय में डिविडेंड आया था तो 60 पैसे का डिविडेंड था। फिर उसके बाद फरवरी में डिविडेंड आ रहा है, मतलब ये जनवरी का डिविडेंड जो फरवरी में एक्सडेट आ रही है, फिर मार्च के समय में दूसरा, तो हम लोग एक्सपेक्ट भी कर सकते हैं कि फरवरी मार्च में शायद एक और डिविडेंड आए, ठीक है। फिर अगस्त के महीने में तो टोटल वन रुपीज एटी पैसा का लास्ट ईयर डिविडेंड था। करंट प्राइस भी कुछ 180 है, तो डिविडेंड यील्ड वन परसेंट की भारत इलेक्ट्रॉनिक्स जो कि डिफेंस सेक्टर की एक मेजर कंपनी है दोस्तों।
अगला नाम आईटीसी, लार्ज कैप कंपनी। तीन साल पहले आईटीसी पर मेम्स बनते थे, मजाक उड़ाया जाता था कि ये सिर्फ 200 210 में ही घूमता रहता है, और आज देखिए शेयर प्राइस तो बहुत अच्छा भाग गया है। अब कैसा डिविडेंड है तो देखिए, पहले मैं अगर चार पांच दस साल पहले की बात करूं तो आईटीसी का साल में एक बार डिविडेंड आता था, लेकिन आजकल क्या हो रहा है, डिविडेंड दो बार आ रहा है। एक यही क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के समय में और फिर फाइनल रिजल्ट जो आते हैं अप्रैल मई के महीने में। तो जैसे लास्ट ईयर आप देखेंगे कितना डिविडेंड था, फिफ्टीन रुपीज फिफ्टी पैसा का डिविडेंड था, ठीक है। और करंट प्राइस अभी के हिसाब से 466 है, ओके। तो उसके हिसाब से आप देखेंगे तो 3.3% की यील्ड है। लेकिन अगेन डिविडेंड यील्ड किस पर बहुत ज्यादा डिपेंड करेगी, आपकी बाइंग प्राइस क्या है। अगर जस्ट एज एन एग्जांपल आप बहुत पुराने इन्वेस्टर है, आपकी आईटीसी में बाइंग प्राइस टू हंड्रेड रुपीज है, तो आपकी डिविडेंड यील्ड 7.8% भी हो रही है। तो ये जो यील्ड जो मैं दिखा रहा हूं दोस्तों, जो भी आप देख रहे हैं आईटीसी हो, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, सोना बीएलडब्ल्यू, या जो भी कंपनियां, ये अभी के प्राइस में मैं आपको बता रहा हूं, डिविडेंड यील्ड आपके बाइंग प्राइस के हिसाब से देखेंगे तो हो सकता है ज्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, ठीक है, ध्यान में उसको रखना है। अगला नाम, आखिरी नाम है दोस्तों जिलेट। जनवरी थर्टी नोट करके रखिए, रिजल्ट है, प्राइस बहुत ज्यादा है 6567 का डिविडेंड नवंबर के समय में आ रहा है, फरवरी के समय में दो बार यहां पर डिविडेंड आ रहा है, तो टोटल 85 रुपीस का यहां पर डिविडेंड हो रहा है। तो टोटल डिविडेंड यील्ड 1.3% की हो रही है। डिविडेंड एनालिसिस तो होती रहेगी, साथ में हम बिजनेस एनालिसिस भी शुरू करने वाले हैं। इन 10 कंपनी में किसकी बिजनेस एनालिसिस करें, मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आपके कीमती समय के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।